YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। हरियाणा सरकार बुढ़ापा पेंशन बुढ़ापा पेंशन को लेकर धमाकेदार आदेश व नोटिस चंडीगढ़ से जारी किए गए। और ये जो नोटिस है ये फैमिली आईडी के बिहाफ पर ये नोटिस जारी किए गए और इनसे रिकवरी का जो है आदेश वो जारी किया जा चुका है। प्रथम चरण में इनसे रिकवरी भी करवा ली गई है। विस्तार से चर्चा करेंगे, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। और भाई आपकी जो बुढ़ापा जो पेंशन है वो कब बढ़ेगी वो भी हम आपको एक आइडिया यहाँ देकर जाएंगे। साथियों चैनल सब्सक्राइब कर देना, WhatsApp ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़े, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। हरियाणा की छोटी बड़ी योजना हो, haryana budhapa pension हो, हरियाणा बीपीएल राशन कार्ड हो, हरियाणा फैमिली आईडी जुड़ा छोटा बड़ा कुछ भी हो भाई, और योजना तो ऑनलाइन फार्म भी भर के हम दिखाते हैं। हमारे साथ जुड़े हो तो कोई जानकारी आपसे छूटेगी नहीं, कोई जानकारी बचेगी नहीं। तो सीधा मुद्दे पे आता हूं, पहले इसको बता दूं, फिर बुढ़ापा पेंशन आपकी कब बढ़ने जा रही है वो भी हम आपको बताएंगे साथियों। तो दोस्तों वर्षों पहले जो पेंशन में फर्जीवाड़ा, रिकवरी अब तक नहीं। समाज कल्याण विभाग जो पेंशन जारी करता है, जो हमारे मंत्री सामाजिक एवं कल्याण अधिकारिता मंत्रालय के जो मंत्री श्री ओम प्रकाश यादव जी नारनौल से विधायक हैं, तो साथियों उनके अंडर डिपार्टमेंट आता है। तो फर्जी दस्तावेजों पर पेंशन लेने वाले, ये एक जिले का डाटा है, लगभग बाईस पच्चीस हजार ये बूढ़े बड़े हैं जिन्होंने फर्जी जो है अपनी उम्र कम दिखाकर जो है पेंशन का लाभ ले लिया। तो साथियों जब इन्होंने पेंशन का लाभ ले लिया और फैमिली आईडी सरकार ने दस्तावेज वो किया, तो साथियों पेंशन बहुत से लोगों की पेंशन भी कटी थी, पूरे प्रदेश में हो अल्लाह इसको लेकर हुआ था। तो जिनकी फैमिली आईडी में उम्र कम है, उम्र पूरी साठ साल नहीं है, वैसे वो बुढ़ापा पेंशन प्राप्त हो कर रहे हैं, तो जिस दिन से वो बुढ़ापा पेंशन प्राप्त कर रहे हैं उनसे जो है ये बुढ़ापा पेंशन लिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने फर्जी बनवाई है। फैमिली आईडी में जो एज है वो प्रमाणिक एज है, वो प्रमाणिक दस्तावेज है फैमिली आईडी। बहुत बेहतरीन यो कदम फैमिली आईडी है। प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडीज को राशन डिपो में लागू कर राशन का जो मामला गोलमोल किया जाता था वो खत्म किया। सारी चीजें ईमानदारी से जो भी मिलता है सीधा फैमिली आईडी के खाते में, बिचौलिया खत्म कर दिए, चाहे मकान मरम्मत कोई सी स्कीम का पैसा है सीधा फैमिली आईडी वाले अकाउंट में, कोई फार्म भरना हो फैमिली आईडी से भरा जाता है। तो दोस्तों इनसे रिकवरी का आदेश दे दिया गया है। विभाग जो है रिकवरी को लेकर जो है बार बार जो है नोटिस दे रहा है। लगभग जो एक जिले में हजार के करीब कैंडिडेट है, टोटल ये पच्चीस हजार सभी जिलों में। तो साथियों इनसे रिकवरी की जाएगी दो पॉइंट एक करोड़ की, जो है एक जिले में दो करोड़ की रिकवरी है, टोटल बाईस जिलों में चौवालीस पैंतालीस पचास करोड़ के करीब ये रिकवरी होनी है, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ सत्ताईस लाख इकहत्तर हजार लोगों ने वापसी लौटा दिए जितना उन्होंने पेंशन के तौर पर प्राप्त किया था कि हाँ जी हमने फर्जी पेंशन बनवाई थी और हमसे ये गलती हो गया, और हम ये पेंशन वापिस आपको करते हैं। तो इनसे सत्ताईस लाख इकहत्तर हजार वसूल लिए, पूरे प्रदेश में नोटिस जारी किए जा चुके हैं और भाई इनसे जिन्होंने किया है ये उनसे वसूली जाएगी। जिनकी उम्र साठ ना होते हुए बुढ़ापा पेंशन प्राप्त की जिन्होंने, उनसे ये बुढ़ापा पेंशन की वसूली व रिकवरी की जाएगी। अब बुढ़ापा पेंशन कब बढ़ेगी? तो साथियों भारतीय जनता पार्टी और जननायक जनता पार्टी, बड़े सवाल बुढ़ापा पेंशन वृद्धि को लेकर मेरे पास आते थे। मैं सीधा एक डिजिटल बोर्ड पर, ब्लैक बोर्ड पर आपको विजिट करा देता हूं। पहले मैं ब्लैक बोर्ड यहां बेहतर तरीके से आपको समझाएंगे। भारतीय जनता पार्टी और जननायक जनता पार्टी का जो गठबंधन हुआ था, बीजेपी और जेजेपी, इन्होंने बोला था इक्यावन सौ रुपए बुढ़ापा पेंशन का, इन्होंने बोला था इकतीस सौ रुपए उसका बुढ़ापा पेंशन का। तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम नाम की एक चीज हुआ करे है, जब इनका जो है दोनों दलों का गठबंधन हुआ था तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बना था, जिसे न्यूनतम साझा कार्यक्रम हिंदी में कहा जाता है। तो साथियों चैनल सब्सक्राइब कर देना भाई, बिल्कुल सटीक विश्वसनीय मिलेगी यहाँ जो मिलेगी, तथ्य आधारित सबूत आधारित मिलेगी। तो साथियों इकतीस सौ भारतीय जनता पार्टी का वो था घोषणा पत्र, इक्यावन सौ जेजेपी का था। तो जेजेपी वाले जो दुष्यंत और दिग्विजय, दिग्विजय बोल रहे भाई टी सही है हमारे मन में इक्यावन सौ पेंशन की, और जो है वहां जेजेपी के नेता बोलते हैं कि हमें जो चाहते थे पेंशन उतनी नहीं बढ़ पाई है। दो साल से जो ढाई सौ रुपए प्रति माह प्रति वर्ष इन्होंने बोला था, कोरोना से वो अब तक बंद है, दो हजार तेईस में अभी तक कोई बुढ़ापा पेंशन नहीं बढ़ाई गई है। तो साथियों अभी ये जो नई बम्पर खुशखबरी चंडीगढ़ से बुढ़ापा पेंशन बढ़ने को लेकर है वो यह है, बजट सत्र बहुत जल्द हरियाणा में बुलाया जाएगा, बजट पेश किया जाएगा। कल दो फरवरी को, कल दो फरवरी को कैबिनेट मीटिंग होने जा रही है, जिसमें सभी मंत्रिमंडल, जेजेपी के जितने मंत्री बीजेपी के सभी इकट्ठा होंगे और जो भी बजट में फैसले लिए जाएंगे उस पर चर्चा की जाएगी, आम राय बनाई जाएगी। तो इन्होंने जेजेपी जो है इकतीस सौ पे एग्री नहीं है कि हम इकतीस सौ में चुनाव में जाएं, इकतीस सौ बुढ़ापा पेंशन के साथ हम चुनाव में जाएं, हमें इस पर एग्री नहीं है, जेजेपी इस पर एग्री नहीं है, जबकि बीजेपी इकतीस सौ से ज्यादा करने के कतई मूड में नहीं है। तो जब बीजेपी चाहती है इस ढाई सौ पच्चीस सौ है, इसे ढाई सौ रुपए बढ़ा दिया जाए दो हजार तेईस में, यो सत्ताईस सौ पचास हो जाए, और जब जो है अगला दो हजार चौबीस का चुनाव आए तो उस समय पांच सौ का बम्पर टॉक टाइम दे दिया जाए बड़े बूढ़ों के लिए, बत्तीस सौ पचास, तीन हजार, इकतीस सौ क्रॉस इसे हम करवा दें। जबकि जेजेपी चाहते कि कम से कम जो बीच का रास्ता है वो होना चाहिए, और बीच का जो रास्ता इकतालीस सौ रुपए बुढ़ापा पेंशन होना चाहिए। थोड़ा हम झुके, थोड़ा आप चढ़ो। जेजेपी इक्यावन सौ से थोड़ा झुकने के लिए इकतालीस सौ और बीजेपी जो है इकतीस सौ से इकतालीस सौ पे आने आने के लिए बोल रहे हैं कि हजार हम माइनस हो जाते हैं, हजार आप प्लस हो जाओ। तो लेकिन ये इकतालीस सौ संभव नहीं है। ये जो है, ये जो बुढ़ापा पेंशन आपकी ढाई सौ रुपए बढ़ेगी, सिर्फ ढाई सौ रुपए, और बजट सत्र में इसका ऐलान आपको खुशखबरी धमाकेदार को देखने को मिलेगी। ये लगभग संभवता ये तय है। सीएम साहब हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल चुके थे, बहुत जल्द जल्द मतलब जल्द आपको बुढ़ापा पेंशन बढ़ी हुई देखने को मिलेगी। ये अब तक क्यों नहीं बढ़ी 2023 की, 2022 में भी इन्होंने नहीं बढ़ाई थी कि भाई कोरोना के कारण प्रदेश का जो मामला है, हालत थोड़ा खस्ता चल रही है, तो इसी वजह से नहीं बढ़ाई, क्योंकि इनका जो मामला था इनका सहमति नहीं बैठ रही है। जेजेपी नहीं चाहती कि अब यहाँ ढाई सौ की वृद्धि हो, जेजेपी चाह रही है कि कम से कम पांच सौ रुपए की वृद्धि अभी कर दी जाए, जबकि बीजेपी ढाई सौ से ऊपर करने वाली नहीं है। तो साथियों ये ढाई सौ रुपए आपकी पेंशन बढ़ेगी, बमुश्किल तीन सौ रुपए बढ़ेगी, हद से हद तीन सौ रुपए ये बुढ़ापा पेंशन में वृद्धि होगी। और ये जो बजट सत्र आपका आएगा जिसमें पूरे प्रदेश का पैसा कितना आता है, पैसा कहां खर्च करना है, क्या सिस्टम है क्या नहीं, बजट जिस दिन आएगा वो इसी चैनल पर आपको पूरे बजट का विश्लेषण हम आपको करेंगे। आज केंद्र सरकार द्वारा बजट पारित किया गया है, उसमें तीन लाख से जो वो कर की जो टैक्स दिया जाता था, बड़े बड़े फैसले उसके अंदर लिए गए हैं। तो प्रदेश सत्र का जो बजट आएगा उस पर विश्लेषण करेंगे। तो बुढ़ापा पेंशन आपकी जो है दो हज़ार तेईस के मार्च में ये बजट हमारा प्रस्तावित है, तो ये मार्च में बजट आएगा। हो सकता है सरकार इसे फरवरी में भी प्रस्ताव वो कर दे, फरवरी के अंतिम दिनों में, बाकी हो मार्च में ही आमतौर पर मार्च अप्रैल में ही बजट सत्र आए, आते हैं, तो उम्मीद है उसमें ये बढ़ेगी। ये सौ परसेंट तय है, बुढ़ापा पेंशन ढाई सौ से तीन सौ रुपए ही बढ़ेगी मैक्सिमम। तो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। चैनल सब्सक्राइब कर देना भाई छोटी बड़ी अपडेट के लिए।